नमस्कार दोस्तों, बड़े दिनों बाद आपसे रूबरू होने का मौका मिल रहा है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा एसी mushroom फार्म है रेवाड़ी के अंदर, और मैं कहूँ तो साउथ हरियाणा का ये सबसे पहला एसी फार्म था जो हमने खोला था, और उसके बाद काफ़ी mushroom फार्म खुले हैं। तो लगभग हमें ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं हुआ है, दो से ढाई साल का एक्सपीरियंस है mushroom फार्मिंग का। बट कुछ बातें हैं जो मैं आप सब लोगों से कहना चाहता था, आपसे शेयर करना चाहता था। आजकल हर कोई यूट्यूब से इन्फ्लुएंस होके सोचता है कि मैं ये काम कर लूँ, वो कर लूँ। देखिए, हर काम की अपने अपने चैलेंजेस होते हैं, हर काम के अपनी अपनी मेरिट्स होती है, हर काम की अपनी अपनी डीमेरिट्स होती हैं। आज मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि mushroom की फार्मिंग कौन ना करे। नंबर एक, जो भी भाई ये सोच रहा हो कि मैं mushroom के काम को एज ए पार्ट टाइम या साइड इनकम की तरह कर लूँगा, तो वो mushroom की फार्मिंग, mushroom का फार्म का सेटअप ना करे। mushroom का काम एक फुल टाइम का काम है। आप जॉब रहते रहते कोई किसी जॉब में या किसी और बिजनेस में हो, अगर आपकी फैमिली और फैमिली में भी वो फैमिली जिस फैमिली का पैसा लगा हुआ है, अगर आपकी फैमिली जिसका या फैमिली मेंबर्स में जिनका पैसा लगा हुआ है, अगर उनमें से कोई एक इंसान इस काम में डेली के चार से पाँच घंटे नहीं दे सकता, तो आपको mushroom की फार्मिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। क्योंकि एक छोटे से छोटा तीन रूम का भी आप सेटअप लगाते हैं तो उसमें ठीक सा नया सा फार्म अगर आप लगाते हैं ढंग सा, तो पैंतीस से चालीस लाख रुपए का खर्चा मिनिमम आता है, मैक्सिमम भी हो सकता है, ये मिनिमम मैंने आपको बताया है। तो पहला थंब रूल ये है कि जो भाई किसी और काम धंधे में बिजी है, इस काम में पैर ना फंसाए। ये काम फुल टाइम का है, पार्ट टाइम में आप नहीं कर सकते। सेकंड, अगर इस काम को करना है तो ग्रोइंग यूनिट और कंपोस्ट यूनिट, चाहे तो आप ग्रोइंग यूनिट छोटी लगा लीजिए, कंपोस्ट यूनिट छोटी तो लगा लीजिए, वो चलेगा। बट अगर आप ये सोच रहे हो कि सिर्फ ग्रोइंग यूनिट लगा लूँ मैं और कंपोस्ट मैं बाहर से ख़रीद लूँगा, आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो। ये काम बिल्कुल भी ना करें।
आपको कंपोस्ट यूनिट और ग्रोइंग यूनिट अपनी खुद की लगानी है। तीसरा पॉइंट, अगर आपके यहाँ पर 24 में से 18 से 20 घंटे इलेक्ट्रिसिटी की अवेलेबिलिटी नहीं है, अगर 14 घंटे भी है तो भी ना करें। कम से कम 18 घंटे अगर आपके यहाँ पर गांव में या गांव के बाहर खेतों में कहीं पर भी ये बिजली आ रही है और आपको कनेक्शन मिल सकता है तो ही आप अपना ये फार्म का सेटअप लगाइए। फोर्थ पॉइंट, अगर आपके दिमाग में ये चल रहा हो कि मैं सेकंड हैंड मशीन और आधे अधूरे panel, second hand puff panel को जोड़ के और काम चलाऊ सा मैं एक mushroom फार्म खोलना चाहता हूँ, बिल्कुल मत खोलिएगा। छोटा फार्म लगा लीजिएगा, बट कोशिश कीजिएगा कि आपके पफ पैनल नए हों। नए का मेरा मतलब ये नहीं है कि ब्रांडेड हो, मेरा मतलब ये है कि वो पफ पैनल कटे हुए ना हो, बीच में जॉइंट ना हो। एक पफ पैनल जो 12 से 14 फीट का जो हाइट होती है उसी हाइट का होना चाहिए। और मशीन, आजकल मैं देखता हूँ किसी ने कोई कह रहा है कि पुराना एसी लगा लिया, ब्लू स्टार की मशीनें आती हैं इसके अंदर जो mushroom फार्मिंग के लिए डिज़ाइन की हुई है। हमारे फार्म पे दो ब्लू स्टार की मशीन है, एक कैरियर की मशीन है, बट जो एक्सपीरियंस के बेसिस पे जो मैं बता सकता हूँ, ब्लू स्टार की मशीनें कहीं ज़्यादा बेहतर हैं। कैरियर की भी मशीन अच्छी है, बट मेरा एक्सपीरियंस ये रहा है। तो नई मशीनें के साथ खोलिएगा। इसके अलावा आपको ये देखना है कि आपके यहाँ पर अवेलेबिलिटी कितनी है, लेबर की अवेलेबिलिटी कितनी है, क्या लेबर इजीली मिल जाती है यहाँ पर आपके फार्म पे, फार्म के आसपास जहाँ आप फार्म लोकेट करना चाह रहे हो। और मेरा सजेशन ये है कि कोई भी रूम हज़ार से बारह सौ बैग से ज़्यादा का बड़ा रूम इनिशियली मत लगाइए। इनिशियली जब आप कोई स्टार्ट कर रहे हो तो हज़ार से बारह सौ बैग का, अगर डायमेंशन की बात करूं तो अठारह बाई तीस या पैंतीस फीट से ज़्यादा बड़ा रूम बिल्कुल भी मत लगाइएगा। जो कुछ मेरे भाई हैं तीन तीन हज़ार बैग के, पाँच पैंतीस सौ पैंतीस सौ बैग के दो बड़े बड़े रूम खोल के बैठ जाते हैं। मुझे पता है कि उनकी इस टाइम क्या कंडीशन है, और कुछ भाई ये वीडियो देख भी रहेंगे, वो मेरे से रिलेट कर पाएंगे जो मैं कहना चाहता हूँ।
एक जनरल सा आपको आइडिया दे देता हूँ मैं। अगर आपने सपोज कीजिए कि बारह हज़ार बैग का रूम अगर आपने लगाया हुआ है तो कम से कम दस लेबर आपके पास ऐसी होनी चाहिए जिसको आप जब चाहें हायर करके अपना काम करवा सको, वो लेबर ट्रेंड होनी चाहिए। अगर आपने पैंतीस सौ बैग का रूम एक लगा दिया तो पैंतीस लेबर की भी कभी ना कभी आपको ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि जब कभी फ्लश आता है तो वो इतना हैवी आता है कि आपको तीस से पैंतीस चालीस लेबर मंगानी पड़ती है। और अगर उतनी लेबर आपके पास अवेलेबल नहीं हुई तो उस दिन आपका माल है वो ख़राब हो जाएगा, mushroom खुल जाएगी। आज की वीडियो में इतना ही। I hope कि आप लोग को मेरी बात समझ में आई होगी। मैं ये छोटी छोटी वीडियो और लाता रहूँगा और आपको गाइड करता रहूँगा। Thank you, नमस्कार, धन्यवाद।